Welcome to Hit TV Indian health, मैं हूं चांदनी। Diabetes होगी हफ्ते भर में कम, दवाई आपके किचन में। लोगों का मानना है कि अगर किसी को शुगर की बीमारी हो गई तो इसे जड़ से खत्म नहीं किया जा सकता, लेकिन कुछ सावधानी और treatment के जरिए कंट्रोल किया जा सकता है। शुगर की बीमारी से लोगों के शरीर में कमजोरी होती है, शरीर में ब्लड शुगर का लेवल बढ़ जाता है। वही शुगर बढ़ने से कई बार लोगों की कमजोर हो जाती है। इसकी वजह से किडनी भी खराब हो जाती है, जिसके बाद डायलिसिस की जरूरत होती है। दुनिया भर में शुगर के 42 करोड़ मरीज है, वही सिर्फ भारत में ही 8 करोड़ लोग शामिल है। लेकिन आज आपको बताएंगे कि कैसे आप अपने किचन का इस्तेमाल कर शुगर को ठीक कर सकते हैं। शुगर के बारे में ये बात ज़्यादातर लोग जानते हैं कि शुगर दो तरह की होते हैं, diabetes टाइप 1 और diabetes टाइप 2। लेकिन ऐसा मॉडर्न साइंस के अनुसार होता है, क्योंकि आयुर्वेद में शुगर को तीन तरह का माना जाता है। इनमें से एक पूरी तरह ठीक हो जाती है, एक को कंट्रोल किया जा सकता है और तीसरी तरह की शुगर को संतुलित रखते हुए इसे जीवन भर झेलना पड़ता है। जबकि मॉडर्न साइंस के अनुसार diabetes टाइप 1 कभी पूरी तरह ठीक नहीं होती और diabetes टाइप 2 के ठीक होने की संभावना होती है। ये तो मेडिकल संबंधी बात हुई, जिसका आपके लिए क्लियर होना बहुत जरूरी है। अब ये आपके ऊपर है कि आप अपनी शुगर की बीमारी का इलाज आयुर्वेद के हिसाब से कराना चाहते हैं या अंग्रेजी दवाओं के अनुसार। हम आपको यहाँ जिन हर्ब्स और घरेलू नुस्खों के बारे में बता रहे हैं, ये सभी आयुर्वेद से संबंधित है और शुगर लेवल मेंटेन रखने के साथ ही diabetes टाइप 2 के पूरी तरह ठीक करने में मदद करते हैं। शुगर को कंट्रोल करने के लिए लहसुन फायदेमंद होता है। जर्नल ऑफ फाइटोमेडिसिन के मुताबिक लहसुन में एलिसिन कंपाउंड पाया जाता है, जो एक एंटी डायबिटिक होता है। ये कंपाउंड कई बीमारियों के लिए कारगर होता है। इसके सेवन करने से शुगर कंट्रोल होता है। लहसुन खाने सेवन से हाई ब्लड प्रेशर कंट्रोल होता है। इसके सेवन से शरीर में होने वाले जोड़ों के दर्दों में भी आराम मिलता है। हल्दी को आयुर्वेद में बहुत ही फायदेमंद माना जाता है। इसमें कई तरह तत्व पाए जाते हैं जो बीमारियों में असरदार साबित होता है। हल्दी एंटीबायोटिक होता है। रिपोर्ट के अनुसार हल्दी में एंटी डायबिटिक तत्व पाए जाते हैं। इसके सेवन से शरीर में शुगर की मात्रा कंट्रोल होती है। जानकारी के अनुसार हल्दी में करक्यूमिन कंपाउंड पाया जाता है, जो शरीर में मौजूद ग्लूकोज को कंट्रोल करता है। शुगर मरीज हल्दी वाले दूध का भी इस्तेमाल कर सकते हैं।
लौंग। लौंग शुगर के लिए काफ़ी असरदार माना जाता है। लौंग एंटीसेप्टिक और एंटीबैक्टीरियल होता है। हेल्दी एक्सपर्ट के अनुसार लौंग का सेवन करने से शरीर में इंसुलिन बनाना तेजी से शुरू हो जाता है। इससे शुगर को कंट्रोल करने में मदद मिलती है। काली मिर्च। काली मिर्च शरीर में इंसुलिन के स्तर को सही बनाए रखने में मदद करती है। यह आपका ब्लड शुगर लेवल कंट्रोल रखने में मदद करती है। काली मिर्च में पिपेरिन नाम का इंग्रेडिएंट होता है जो शुगर स्पाइक्स को बढ़ने से रोकता है। आप एक काली मिर्च को पीस ले और आधा चम्मच हल्दी पाउडर में मिलाकर इसे गर्म पानी के साथ खा ले। इस विधि को आपको रात के भोजन करने से एक घंटा पहले अपनाना होगा। मेथी दाना। शुगर की बीमारी को कंट्रोल करने के लिए आयुर्वेदिक हर्ब्स के मेथी दाना बहुत प्रभावी माना जाता है। एक तो इसका सेवन करना आसान है और दूसरे इसका रिजल्ट भी बहुत जल्दी देखने को मिलता है। रात को एक चम्मच मेथी दाना पानी में भिगाकर रखें और सुबह खाली पेट सबसे पहले इसे ही चबा कर खाएं। दालचीनी। दालचीनी का सेवन करने से इंसुलिन का सही रहता है और बढ़ी हुई ब्लड शुगर कम हो जाती है। यदि कुछ खाते ही आपका शुगर लेवल बढ़ जाता है तो दालचीनी का एक नुस्खा आपको जरूर अपनाना चाहिए। छोटी चम्मच से आधा चम्मच दालचीनी पाउडर, इतना ही मात्रा में जल्दी पाउडर और मेथी पाउडर लेकर तीनों को मिला ले और सुबह खाली पेट इनका सेवन पानी के साथ करें। आप अपने हर्बल टी में एक भी चुटकी दालचीनी पाउडर डालकर इसका सेवन कर सकते हैं। फिर मिलेंगे अगले हेल्थ टिप्स के साथ। धन्यवाद।